हेलो गाइस, आज हम इस WordPress के कोर्स में देखेंगे कि हम पोस्ट कैसे क्रिएट करेंगे WordPress के अंदर। ये सारा हम प्रोसेस देखने वाले हैं। एक्चुअल में मैं आपको एक चीज़ क्लियर करा देता हूँ, जब WordPress सबसे पहले आया था तो वो पोस्ट का कॉन्सेप्ट लेके ही आया था कि आप पोस्ट कैसे ऐड करते हैं। पोस्ट को मतलब ब्लॉग्स, आप एक तरह से ब्लॉग्स कह सकते हैं। अभी पोस्ट की कैटेगरी पे नहीं जा रहा मैं, एकदम प्योर आपको पोस्ट बताऊंगा कि आप पोस्ट कैसे ऐड करेंगे। उसको जब उस पोस्ट को ऐड करेंगे तो वो वेबसाइट पे कैसे दिखेगा और आप उस पर कमेंटिंग कैसे करेंगे, कमेंटिंग करके रिप्लाई कैसे होगा, कमेंटिंग अप्रूव कैसे होगी, ये सारा हम प्रोसेस क्या है आज देखने वाले हैं, जिससे ये चीज क्लियर हो जाएगी कि हम WordPress में पोस्ट का सिस्टम कैसे अप्लाई करेंगे। ये सारा हम प्रोसेस क्या करेंगे देखेंगे, और ये हम पूरा का पूरा क्या करने वाले हैं प्रैक्टिकली देखने वाले हैं, जिससे चीजें क्या होंगी क्लियर होगी। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूं कि आप इसको कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, कैसे पोस्ट ऐड करेंगे, कैसे पोस्ट को वेबसाइट पर रिफ्लेक्ट करेंगे, ये सारी चीजें हम देख लेते हैं। चलिए देखिए, देखिए ये वेबसाइट है local host blog website N करके बना रखा है, और ये इसका डैशबोर्ड है। डैशबोर्ड ओपन करने के लिए इसके आगे आपको डब्ल्यू पी डैश एडमिन लिखना है। देखिए पोस्ट के लिए आपको एक चीज क्लियर ध्यान रखनी है कि पोस्ट के लिए सबसे पहले लेफ्ट साइड में देखिए पोस्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए ये इस पोस्ट के ऑप्शन में क्या कर सकते हैं, आप पोस्ट ऐड कर सकते हैं, कैटेगरी ऐड कर सकते हैं, टैग ऐड कर सकते हैं। इनको मैं एक एक करके आपको समझाऊंगा कि कैटेगरी कैसे होगा, टैग्स कैसे होगा। पहले हम चलते हैं पोस्ट पे। देखिए डिफॉल्ट में WordPress क्या होता है, जो सबसे पहला पेज ओपन करता है वो पोस्ट का ही ओपन करता है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूं यहाँ पे जो ये पेज ओपन हुआ है, सबसे पहले जो पेज ओपन हुआ है वो पोस्ट का ही पेज ओपन हुआ है। आप यहाँ पे सेट भी कर सकते हैं कि फ्रंट पेज कौन सा होगा और ब्लॉग पेज कौन सा होगा, ये मैं आपको पूरा बताऊंगा। एक एक चीज आपको क्या होगी डीप में बताई जाएगी, जिससे चीजें क्या हो जाएंगी क्लियर हो जाएंगी। तो हम क्या करते हैं, एक पोस्ट ऐड करते हैं। पोस्ट जो ऐड करोगे सेम इंटरफेस क्या होता है पोस्ट का पेज जैसा होता है। जैसे आप पेज ऐड करते हैं वैसे ही आप क्या करेंगे पोस्ट ऐड करेंगे। बस वो पोस्ट क्या होगा ब्लॉकिंग ब्लॉगिंग के प्रोसेस में क्या होगा डिस्प्ले होगा। देखिए यहाँ पे लेफ्ट साइड में ये पोस्ट का ऑप्शन है, यहाँ से आप एक पोस्ट ऐड कर सकते हैं, ऑल पोस्ट से सारे पोस्ट देख सकते हैं। तो अपने को पोस्ट ऐड करना है तो मैं यहाँ पे जाता हूँ ऐड न्यू पे। देखिए ऐड न्यू पे जाके मैं यहाँ पे क्या करता हूँ पोस्ट को ऐड करता हूँ। तो पोस्ट को ऐड करने के लिए बहुत सिंपल सा प्रोसेस होगा। आप यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए मैंने WsCube Tech dot com site खोल रखी है और ब्लॉग की ब्लॉग का प्रोसेस उसका क्या कर रखा है ओपन कर रखा है। आप यहाँ से क्या करेंगे पोस्ट का टाइटल ले लेंगे, या आप कोई भी पोस्ट का क्या कर सकते हैं ऐड कर सकते हैं। ये तो एक मैं एग्जांपल बता रहा हूं, मैं तो डेटा क्या कर रहा हूं वहां से यूज कर रहा हूं। आप अपने अकॉर्डिंग ब्लॉगिंग का प्रोसेस यहाँ पे क्या कर सकते हैं लिख सकते हैं। जैसे ब्लॉगर्स होते हैं, ब्लॉगर्स क्या करते हैं ब्लॉग्स लिख सकते हैं। तो ब्लॉग्स लिखने में क्या होता है वो पोस्ट का टाइटल डालते हैं, कंटेंट डालते हैं, इमेज डालते हैं। सेम इंटरफेस कैसा है आपके पेज जैसा है, आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने टाइटल डाल दिया। मैं यहाँ से क्या करता हूँ डिस्क्रिप्शन ले लेता हूँ और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन पास कर देता हूँ। देखिए डिस्क्रिप्शन के बीच में भी आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे इमेज लगा सकते हैं। इमेज लगाने के लिए यहाँ पे आप प्लस पे क्लिक करके क्या कर सकते हैं इमेज लगा सकते हैं। यहाँ से देखिए मैं इमेज पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं इमेज क्या कर दूंगा एक डिस्प्ले कर दूंगा। देखिए ये टाइटल हो गया, ये डिस्क्रिप्शन हो गया, ये इमेज हो गई आपकी।
और एक मेन इमेज बतानी है कि मेन इमेज कौन सी करनी है, तो ये डॉक्यूमेंट में आ, सबसे नीचे ये आप सेट फीचर इमेज कर सकते हैं। तो मैं सेट फीचर इमेज में भी क्या करता हूँ, इमेज अपलोड कर देता हूँ एक, और ये इमेज फीचर इमेज में मैं क्या कर रहा हूँ, सेट कर रहा हूँ, और यहाँ से सेट फीचर इमेज। तो ये आपका टाइटल हो गया पोस्ट का, ये डिस्क्रिप्शन हो गया, ये इमेज हो गई, ये तीनों चीजें मैंने ऐड कर दी। अभी कैटेगरी की बात ही नहीं कर रहा हूं मैं, एक सिंपल सा एक पोस्ट ऐड कर रहा हूं जिसके अंदर टाइटल है, डिस्क्रिप्शन है और इमेज है। अब देखिए मैं इसको यहां से क्या कर दूंगा, पब्लिश कर दूंगा। यहाँ पे पब्लिश का ऑप्शन है। पब्लिश करने के बाद अब जब आप वेबसाइट पे जाएंगे, जैसे मैं ये अपनी वेबसाइट पे जाता हूं, तो वो पोस्ट आपको क्या होगा, यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। देखिए ये मैंने इमेज ऐड की थी, ये टाइटल था और ये डिस्क्रिप्शन था, और ये हेलो वर्ल्ड नाम का पोस्ट भी डिस्प्ले हो रहा है। तो इसका मतलब WordPress हमें क्या करता है, एक पोस्ट डिफॉल्ट में बना के देता है जिसके अंदर हेलो वर्ल्ड है। आप ऑल पोस्ट पे जाके पोस्ट देख सकते हैं कि कितने पोस्ट हैं। देखिए देखिए मैं यहाँ ऑल पोस्ट पे गया, ऑल पोस्ट पे जाके देखा कि मैंने ये मेरा अभी पोस्ट जो ऐड किया था वो है और हेलो वर्ल्ड भी है। और हेलो वर्ल्ड का आप यहाँ से क्या करेंगे, ट्रेस में भेज देंगे। अगर आपको यूज करना है तो यूज करिए, नहीं तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, ट्रेस में भेज सकते हैं। अब मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे इमेज है, टाइटल है और डिस्क्रिप्शन है। अगर आप और भी पोस्ट ऐड करेंगे तो नीचे क्या होगा, पोस्ट डिस्प्ले होता रहेगा। तो जितने पोस्ट ऐड करेंगे यहाँ पे डिस्प्ले होता रहेगा। आप पोस्ट पे लिमिट सेट करते हैं, कर सकते हैं कि लिमिट कैसे सेट करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। अभी मैं पोस्ट ऐड करना बता रहा हूं कि जब आप पोस्ट ऐड करेंगे तो ये वेबसाइट पे क्या हो जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा, और ये हमेशा आपके पहले पेज पे डिस्प्ले होगा। जब तक आप इसको सेट नहीं करेंगे कि फ्रंट पेज कौन सा होगा और ब्लॉग पेज कौन सा होगा, नहीं सेट करेंगे तो ये होम पेज पे ही क्या होगा, आपके डिस्प्ले होगा। अब देखिए जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो इसका डिटेल वाला पेज खुल जाएगा। देखिए ये डिटेल वाला पेज है, डिटेल वाले पेज पे आपको पूरा का पूरा ये इमेज हो गया, ये डिस्क्रिप्शन हो गया, यहां से ये पूरा डिस्क्रिप्शन है। और यहां पे आप क्या कर सकते हैं, कमेंट दे सकते हैं। और कमेंट का प्रोसेस कैसा होगा, जैसे आप कमेंट देंगे, कमेंट देने के बाद ये क्या होगा, कमेंट सेक्शन में जाएगा, वहां से अप्रूव करेंगे तो ये कमेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिस्प्ले हो जाएगा। तो कमेंटिंग का प्रोसेस सेम वैसा ही होगा जैसे आपने पेज में यूज किया था। जैसा हमने पेज में इंप्लीमेंट किया था कमेंट का, वैसे ही पोस्ट में भी क्या होगा, कमेंट का ऑप्शन आएगा। तो आप कितने भी पोस्ट यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। जितने पोस्ट आप ऐड करेंगे वो पोस्ट क्या होगा, यहाँ पे डिस्प्ले होगा। देखिए पोस्ट में आप कुछ ऑप्शंस है, मैं आपको क्लियर करा देता हूं। मैं यहाँ पे एडिट करता हूं इस पोस्ट को। देखिए एडिट करने के बाद ये टाइटल है, ये डिस्क्रिप्शन है, ये डॉक्यूमेंट हो गया। अब देखो यहाँ पे आप विजिबिलिटी के अंदर, यहाँ जब पब्लिक है, आप इसको प्राइवेट बना सकते हैं, पासवर्ड प्रोटेक्ट बना सकते हैं। तो ये विजिबिलिटी का है, ये परमालिंक है। कैटेगरीज, कैटेगरी मैं आपको समझाऊंगा कि क्या होता है, टैग्स में आपको समझाऊंगा क्या होता है। ये दोनों पैनल मैं आपको एक एक करके समझाऊंगा। फीचर इमेज बता दी मैंने। एक्सेप्ट क्या होता है, देखिए एक्सेप्ट होता है कि आपको पोस्ट का शॉर्ट डिस्क्रिप्शन रखना है, और शॉर्ट डिस्क्रिप्शन कहां पे शो होगा, जहां पे सारे पोस्ट डिस्प्ले होंगे। मान लो मैंने एक्सेप्ट के अंदर क्या किया, यहां से दो लाइन लिख दी यहाँ से, देखिए ये दो लाइन क्या कर दी, एक्सेप्ट के अंदर लिखी और यहाँ से अपडेट कर दिया। अपडेट करने के बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ, अपने फ्रंट होम पेज पे जाता हूँ। होम पेज पे जाके जब मैं देखता हूँ तो ये दो, जो दो लाइन दिख रही है आपको, देखिए यहाँ पे दो लाइन दिख रही है आपको, ये जो दो लाइन है ये आपका क्या है, एक्सेप्ट है। एक्सेप्ट का मतलब शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, मतलब आपको शॉर्ट डिस्क्रिप्शन कितना शो करना है, और फिर क्लिक करोगे तो आपका पूरा डिस्क्रिप्शन वहां पे क्या होगा, शो होगा। तो एक तरह से एक्सेप्ट आप ये कह सकते हैं कि शॉर्ट डिस्क्रिप्शन के लिए होता है। अलाउ कमेंट कर देंगे तो अलाउ कमेंट होगा, और ये अलाउ पिंग बैक और ये ट्रैक मैं आपको समझाऊंगा कि इसका प्रोसेस क्या होता है एक बार। ये सब थीम की सेटिंग्स है। थीम की सेटिंग्स में ये क्या होगा कि अगर मैं यहां से क्या करूंगा, साइड बार आता है और यहां पे नो साइड बार कर दूं तो नो साइड बार आएगा। तो ये थीम की सेटिंग को मैं पूरा आपको क्या करूंगा, समझाऊंगा। मैं आपको वो बता रहा हूं कि अगर आप पोस्ट ऐड करते हैं तो क्या क्या ऑप्शन होते हैं। पोस्ट ऐड करने में क्या होगा कि आपका टाइटल होगा, डिस्क्रिप्शन होगा, सिंगल इमेज होगी, परमा लिंक होगा, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन होगा। ये सारी चीजें आपको क्या होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए, जिससे आप पोस्ट ऐड करते हैं तो आपके पास क्लियरेंस हो कि मैंने पोस्ट के अंदर क्या क्या डेटा ऐड किया है। और आप कितने भी पोस्ट ऐड कर सकते हैं, जितने पोस्ट आप ऐड करेंगे ये सारी चीजें आपको ऑल पोस्ट में क्या होगी, डिस्प्ले होगी। तो अभी हमने गाइस क्या किया कि अभी हमने देखा कि हम पोस्ट ऐड कैसे करते हैं, और पोस्ट जब हम ऐड करते हैं तो वेबसाइट पे दिखता कैसे है, वेबसाइट पे दिखने के बाद आप जब क्लिक करते हैं तो उस पर कमेंटिंग का बॉक्स कैसे आता है, और कमेंटिंग आपको डिसअलाउ करनी है तो आप यहां से अनचेक कर सकते हैं और वो वहां से क्या हो जाएगी, डिसअलाउ हो जाएगी, मतलब कमेंटिंग का ऑप्शन नहीं आएगा और सिंपल सा पोस्ट आपके सामने क्या होगा, डिस्प्ले होगा।